आस्था में भक्ति है और दवा टीके में वायरस के खिलाफ सख्ती है। अंधविश्वास का चश्मा आंखों पर ऐसा चढ़ा है कि लोग वही देख रहे हैं जो उनकी सोच उन्हें इजाजत देती है। रांची में कोरोना नाशक हवन का आयोजन कर दिया गया। इनका प्लान तो हालांकि पूरे देश में हवन करके वायरस को मार डालने का है।
अगर संपूर्ण भारतवर्ष में ऐसे ही हवन प्रत्येक जगह हो तो कोरोना के लिए इतना दवाई की लड़ाई झगड़ा नहीं करना पड़ेगा आदमी।
जब हवन और यज्ञ पूजन करते हैं तो ऑक्सीजन भारी मात्रा में उत्पन्न होता है और कोरोना का जो वायरस है उसको भी नष्ट करने की क्षमता इस हवन यज्ञ में है। ऐसा वैज्ञानिकों का भी मानना है और बड़े बड़े चिकित्सकों का भी मानना है।
ऐसी बातें करने वाले लोग दुनिया में देश की छवि को कितना नुकसान पहुंचाते हैं, इसकी सिर्फ कल्पना ही की जा सकती है। लेकिन जिस देश में कोरोना की लहर ने परिवारों को उजाड़ दिया हो, जनता को बेमौत मार दिया हो, वहां ऐसे अंधविश्वास के खिलाफ दस्तक देना देश हित में जरूरी हो जाता है। रांची में ये कोरोना नाशक हवन हो रहा है। तीन घंटे तक ऐसे ही ये लोग आधे अधूरे मास्क के साथ सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को धत्ता बताते हुए भारत को कोरोना से बचाने वाला यज्ञ करते रहे और भारतीय संस्कृति का हवाला देते हुए ऐसा दावा कर रहे हैं जो आत्ममुग्धता का शिकार है।
विश्व के वैज्ञानिक, डॉक्टर सब लोगों ने ये मान लिया कि दवा के द्वारा कोरोना से मुक्ति नहीं पाया जा सकता है। इस विषम परिस्थिति में भारतीय संस्कृति के अंतर्गत हवन, पूजन, यज्ञ और आयुर्वेद आयुर्वेद के द्वारा ही कोरोना से हम मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। उसी के संदर्भ में समूल रूप से कोरोना के नाश के लिए यहाँ पर हवन, यज्ञ और पूजन कार्यक्रम का आयोजन किया गया है।
भारतीय संस्कृति में यज्ञ और हवन का महत्व है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन इससे कोरोना खत्म हो जाने का दावा किसी के भी गले नहीं उतर सकता। लेकिन रांची में तो हवन से ही कोरोना को भगाने का खुलेआम दावा किया जा रहा है।
सही मायने में मुक्त हो जाएंगे।
मन में विश्वास है और विश्वास है फलदायक। इस चीज को हमेशा हम लोग भारतीय संस्कृति लेके चलते हैं। विश्वास पर ही दुनिया टिकी हुई है। तो भगवान पर पूरा विश्वास है कि हमारा कोरोना अवश्य मुक्त होगा और संसार के जितने भी जीव हैं, भारतवर्ष हो या संसार के कहीं से भी हो, सब कोरोना से मुक्त होकर शांति से जीवन जी पाएंगे।
ऐसा कोई पहली बार नहीं है जब अपनी संस्कृति के नाम पर आत्ममुग्धता से भरपूर ऐसे दावे हुए हों। कोरोना से बचने के लिए गोबर और गौमूत्र से नहाते हुए लोग पहले ही दुनिया भर में भारत की छवि को धक्का पहुंचा चुके हैं, लेकिन फिर भी हवन से कोरोना भगाने वाले ये दावे खत्म ही नहीं होते। रांची से पहले मुजफ्फरनगर में हवन के धुएं से कोरोना को भगाए जाने का दावा किया जा चुका है।
आम की लकड़ी प्रयोग होती है वो होता है हाइड्रोकार्बन, और जो घी हम यूज करते हैं इसमें गाय का शुद्ध देसी घी, वो होता है फैटी एसिड। जब हम अग्नि की प्रेजेंस में आहुति करते हैं तो नेसेंट ऑक्सीजन मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके ओजोन जैसी अच्छी अच्छी गैसेस का निर्माण करती है। ओजोन मैंने एक गैस बताई, ऐसी हजारों लाखों गैस इस यज्ञ से निकलती है। आज से हजारों वर्ष पूर्व हम इसी सैनिटाइजर का प्रयोग करके संसार को शुद्ध करने का प्रयास करते थे।
तो सिर्फ जगह बदल जाती है, लेकिन ये दावा जस का तस रहता है, जबकि इसका कोई भी वैज्ञानिक आधार नहीं है।
हवन और यज्ञ पूजन करते हैं तो ऑक्सीजन भारी मात्रा में उत्पन्न होता है और कोरोना का जो वायरस है उसको भी नष्ट करने की क्षमता इस हवन यज्ञ में है। ऐसा वैज्ञानिकों का भी मानना है और बड़े बड़े चिकित्सकों का भी मानना है।
उसी को लेकर ये हवन।
ये हवन है।
ऐसा कोई साइंटिफिक डेटा नहीं है जो ये कहता हो कि हवन करने से कोरोना वायरस भाग जाएगा या हवन करने से कोरोना वायरस मर जाएगा या आपको कोविड इन्फेक्शन नहीं होगा। ना ही कोई ऐसा साइंटिफिक एविडेंस है हमारे पास कि हवन करने से कोई बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन जनरेट हो जाती है। ये एक अच्छी प्रैक्टिस है जो हमारे पूर्वज करते आए हैं, लेकिन सिर्फ अगर हम ये करें और बोलें कि इससे कोविड फैल जाए, इससे कोविड से हम बच जाएंगे, that is not true, वो सच नहीं है।
लेकिन अफसोस, डॉक्टर और वैज्ञानिकों के इनकार के बावजूद गौमूत्र पीने से फेफड़ों में इन्फेक्शन दूर होने के दावे जनप्रतिनिधियों की तरफ से किए जाते हैं, जिसे उनके समर्थक सही मान लेते हैं।
देसी गाय का गौमूत्र अर्क अगर हम लेते हैं तो उससे हमारे फेफड़ों का जो इन्फेक्शन है वो दूर होता है। मैं बहुत तकलीफ में हूँ, लेकिन मैं प्रतिदिन गौमूत्र अर्क लेती हूँ और इसलिए मुझे अभी कोरोना के लिए कोई औषधि नहीं लेनी पड़ रही है। ना ही मैं कोरोनाग्रस्त हूँ और ना ही ईश्वर मुझे करेगा, क्योंकि मैं उस चीज का, उस औषधि का उपयोग कर रही हूँ।
तो जरूरत इस बात की है कि कोरोना से जूझती जनता को ये अच्छे से समझाया जाए कि आस्था से शक्ति जरूर मिल सकती है, लेकिन इस महामारी से आपको कोरोना से जुड़े प्रोटोकॉल ही बचाएंगे, न कि कुछ और। अरविंद सिंह, रांची, आज तक।